बॉलिवूर्ड इंडॉस्ट्री की खुबसूरत अदाकारा पूनम धिलो को तो आप सभी लोग काफी अच्छी से जानते ही होंगे जिन्होंने नूरी ये वादा रहा और सोनी महिवाल जैसी कई सूपर हिट फिल्मों में शांदार अभिने प्रदर्शन करके लागों दर्श फर्ज बनता है आपको इनकी फैमिली से रूबरू करवाने का तो बिना वक्त गवाई जल्दी से रूबरू होते हैं आपकी फेवरेट पूनम धिलो की रियल लाइफ फैमिली से पर इससे पहले आप अपनी फेवरेट अदाकारा के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूल बॉलिवूड इंडॉस्ट्री की खुबसूरत अदाकारा पूनम धिलो एक हिंदू परिवार से तालुक रखती हैं इनके परिवार में इन्हें मिलाकर कुल आठ सदस्य हैं जिनमें ये इनके माता पिता एक भाई बहन और पती के साथ दो बच्चे भी शामिल हैं शुरवा आप इनकी एक ही तस्वीर इंटरनेट पर देख सकते हैं पिता के बाद बात करें इनकी माता के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी माता स्कूल की परिंसिपल रह चुकी हैं और आज ही अपने घर को काफी अच्छे से समालती हैं हाला कि इनकी तस्वीरे इंटरनेट पर जादा उपलब्ध नहीं है जिसके चलते आप इनकी एक भी तस्वीर इंटरनेट पर नहीं देख सकते माता पिता के बाद बात करें इनके भाई और बहन के बारे में तो आपको बता दें कि इनके भाई का नाम बलजितेंद्र सिंग धिलो है और बहन का नाम रश्मी धिलो पाई है इनके भाई पेशे से एक डॉक्टर थे और अपनी फिल्ड में काफी ज़्यादा कामयाब थे और अपनी पॉस्टनल लाइफ में बिजी हैं आप बात करें इनकी पॉस्टनल लाइफ के बारे में इनके पती का नाम अशोक ठकेरिया है जिनसे इन्होंने साल 1988 में शादी कर ली थी बता दें कि इनके पती पेशे से एक फिल्म प्रोड्यूसर हैं जिन्होंने टोटल धमाल, सूपर नानी और डबल धमाल जैसी कई सूपर हिट फिल्मों को प्रोड्यूस किया है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनका ये रिष्टा कुछ जादा लंबे समय तक नहीं चल सका जिसके चलते हिन्होंने साल 1997 में एक दूसरे से तलाक ले लिया और अलग हो गए बड़े परदे पर नज़र आने वाले हैं बात करें इनके अफ्यर्स के बारे में तो आपको बता दें कि इन्होंने अपने जीवन में तीन लोगों से प्यार किया था जिनका नाम राजेश तलवार, राज सिप्पी और कीकू है जिनके साथ किसी कारण वर्शन का ब्रेक अ हो चुका है तो दोस्तों आपकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें